दुनिया की सबसे बड़े लूजर की है दास्तान उसको था वर्दान फटी रहेगी गाप रमेश रहेगा उपरेशान स्ट्रगलोर कांगाली में ही निकलेगा उसका सारा जीवान और कोई नियबद नसी भाई साफ मैं यू महान हमेशा ही मत थी लाचार और हॉसले थे मेरे बिमार फेलियर के सागर में खाली बड़ा था उमीदों का वेचाया जार दरता ता यार कहानी का साला निकले का भी या निकोई सार्थ या मेरे स्नारे पेन और साक्रिफाइस हो जाएंगे यू बेकार कोई फंक्शन में जाता नहीं था क्योंकि धंके कपड़े में थे और जूट बोलता था दोस्तों से कि समझ काम में फसा हो ना बे दे बाई डे अकेले काटने को दौरता था ये शेर बॉम्बे और कितनी इस हो जाए बन शकल का उड़ा हुआ हो रंग और उतास रहता हो मन तब जंच समझ में आता है कोई भजन और मोटिवेशन फिर काहिर का व्याभार और बहुत साली या रिष्टेदार वो बात करते भी ये समल कर कहिए वापिस मांग ना ले उधार अब तो ठान लिया था कितना अब इस समय मुझे कर दे लाचा इस वार में तो एटलीस नहीं डालने वालों में आपने हदियार धुनली थी राहे और रंजाना था सपर किसमत का क्यों बरसा मुझ बे ऐसा कहर बेजा थी जिन्दगी और खुदा था बेखबर किसी की भी शकल पर नहीं लिखा रहता है उनका सच इसलिए आखे मीच कर मतर ना किसी को भी यूँ ही जच हो सबता इसलिए खो रहा है वो बार बार अपमा धीरत कुई कि शायद आनाज लेने की पैसे भी नहीं कर पा रहा है विचारा खर्च काम मिलने की चर्चा को अब एक हो गया था अर्सा ये वो बादल थे जो गर्जा पर कभी रही था साला बरसा मा को एक छोटी सी खुशकबरी सुना ले सालों मैता तरसा फिर जूड बोल दिया करता था अभे मरता क्या ना करता फिर अकेला हुआ तो पता लगा मेरा हिम्मत ही मेरा असले साथी है और इस लड़ाई को लड़ने के लिए मेरा खुद का साथी मेरे लिए काफी है एक अबास बोती दिखाताम नहीं हुआ